पेट दर्द एक ऐसी समस्या है जो किसी भी एज के लोगों को हो सकती है, चाहे वो बच्चे, बड़े या बूढ़े ही क्यों ना हो। जिस समय यह दर्द शुरू होता है उस समय आप परेशान हो जाते हैं। उस समय आप समझ नहीं पाते हैं कि क्या करें तथा क्या खाएं जिससे पेट दर्द में कुछ राहत मिले। आज मैं बताऊँ कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट Homeopathy medicine के बारे में जिसके सेवन से आपका पेट दर्द चुटकियों में आराम हो जाएगा तथा आप अपने आप को काफ़ी बेहतर महसूस करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Shiv Shankar Pandit, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। पेट दर्द की पहली मेडिसिन है कोलोसिंथ। यह सभी तरह के पेट दर्द की बेहतर औषधि है, चाहे वो पेट दर्द गैस एसिडिटी के कारण हो या अपच इंडाइजेशन के कारण या किडनी स्टोन का दर्द हो। फीमेल में मासिक धर्म के समय होने वाले पेट दर्द की काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। इसमें दर्द इतना भयंकर होता है कि रोगी अपने दर्द से छटपटाने लगता है तथा परेशान हो जाता है एवं अपने पेट को हाथों से या किसी तकिए के सहारे आगे की ओर झुककर दबाया रहता है, जिससे उसके पेट दर्द में राहत मिलता है। ऐसे दर्द का सिम्टम मिलने पर कोलोसिंथ काफ़ी उत्तम औषधि है। इसका थर्टी पोटेंसी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके इस तरह के पेट दर्द का सिम्टम बिल्कुल ही खत्म हो जाएंगे तथा आपका पेट दर्द बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। दोस्तों, पेट दर्द की अगली मेडिसिन है डायस्कोरिया। डायस्कोरिया आप उस स्थिति में लें जब आपका पेट दर्द आपके नाभि से शुरू हो तथा कुछ देर के बाद पूरे पेट में फैल जाए। ऐसा दर्द के सिम्टम मिलने पर डायस्कोरिया काफ़ी बेहतर औषधि है। इसमें रोगी का पेट फूला हुआ महसूस होता है तथा पेट को दबाने पर या पेट के बल लेटने पर इसका दर्द और बढ़ जाता है। ऐसे दर्द के सिम्टम मिलने पर डायस्कोरिया हितकर औषधि है। इसके थर्टी पोटेंसी दिन में चार बार दो दो बूंद सेवन करने चाहिए। आपके ऐसे पेट दर्द के लक्षण बिल्कुल ही खत्म हो जाएंगे तथा आपका पेट दर्द तुरंत आराम हो जाएगा। इसकी अगली मेडिसिन बच्चों के पेट दर्द की काफ़ी बेहतर औषधि है, जिसका नाम है कैमोमिला। इसमें दर्द इतना तीव्र होता है कि बच्चा अपने दर्द के कारण छटपटाने लगता है तथा उसमें गैस, एसिडिटी तथा कब्जियत की समस्या हमेशा रहती है अथवा पतले दस्त बराबर करता रहता है एवं सब समय रोता रहता है। ऐसे दर्द का सिम्टम मिलने पर कैमोमिला काफ़ी बेहतर औषधि है। इसके थर्टी पोटेंसी दिन में चार बार एक एक बूंद एक चम्मच पानी के साथ मिलाकर सेवन कराने से ही बच्चों में इस तरह के दर्द के सिम्टम बिल्कुल खत्म हो जाएंगे तथा उसकी पेट की सारी परेशानी इसी दवा से बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी। दोस्तों, पेट दर्द की अगली मेडिसिन है पल्सटीला। इसे आप उस स्थिति में लें जब आप बाहर के ऑयली फूड, फास्ट फूड या किसी पार्टी में अनेक तरह के व्यंजनों को अधिक खाने से आपका पेट दर्द चालू हो जाए, तो ऐसे पेट दर्द के सिम्टम मिलने पर पल्सटीला काफ़ी बेहतर औषधि है। इसके थर्टी पोटेंसी दिन में चार बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके इस तरह के दर्द के सिम्टम बिल्कुल ही खत्म हो जाएंगे तथा आपका पेट दर्द तुरंत शांत हो जाएगा।
इसकी अगली मेडिसिन है मेगफॉस। मेगफॉस यह पूरे शरीर में सभी तरह के दर्द की काफ़ी बेहतर औषधि है तथा पेट दर्द की औषधि में इसका प्रमुख स्थान है। इसमें ऐंठन युक्त भयंकर दर्द होता है, चाहे वो दर्द गैस एसिडिटी के कारण हो या इंडाइजेशन के कारण हो। फीमेल में मेंसेस के दौरान होने वाले पेट दर्द तथा कमर दर्द की काफ़ी बेहतर औषधि है। इसमें दर्द पेट से आरंभ होता है तथा कमर के साथ साथ पूरे शरीर में फैल जाता है। ऐसे दर्द का सिम्टम मिलने पर मेगफॉस काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। इसकी थर्टी पोटेंसी दिन में चार बार दो बूंद सेवन करने से ही आपके इस तरह के दर्द के सिम्टम बिल्कुल ही खत्म हो जाएंगे तथा आपका पेट दर्द तुरंत शांत हो जाएगा। दोस्तों, दवाइयाँ आप सिम्टम के अनुसार ही लें, सभी दवाइयाँ न लें। जिस दवा से सिम्टम आपका मैच कर रहा है केवल उसी दवा का ही सेवन करें। पेट दर्द के एक्यूट कंडीशन में इन दवाओं के थर्टी पोटेंसी हर दस मिनट पर दो दो बूंद तब तक लें जब तक कि आपका पेट दर्द आराम न हो जाए। कंडीशन को सुधारने के बाद इसे दिन में तीन से चार बार दो दो बूंद दो दिन तक सेवन करें तथा बंद कर दें। सो दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में कुछ इतना ही। मुझे उम्मीद है कि मेरी सारी जानकारी आपको समझ में आई होगी। अगर हाँ तो प्लीज़ अपना सपोर्ट दिखाएं तथा लाइक बटन को जरूर क्लिक करें। नेक्स्ट आप किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं प्लीज़ कमेंट करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा बेल आइकन को भी जरूर दबा दें ताकि जब मैं अपना अगला वीडियो डालूँ आपको पता चल जाए। धन्यवाद।